Hello everyone, पिछले वीडियो भे हमने differentiation of implicit function किया था, आज थोड़ा उससे और आगे हम लोग questions देखते हैं, तो थोड़ा इस type of question देख लेते हैं, कि इस type of question को हम लोग कैसे बनाते हैं, तो यह जो हमारा question है, इसमें लिखा हूँ x to the power m into y to the power n is equal to x minus y to the power m plus 1, m plus n, और find divided x, हमें क्या कर भी बना सकते हैं, लेकिन log लगा के हम लोग अगले वीडियो में करेंगे, आज हम लोग बिल्कुल basic तरीके से इसको बनाते हैं, थोड़ा सा लंबा जाएगा, patience रखेएगा, तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, differentiation करना, इसको start करते हैं, कि differentiation with respect to x, तो यह u into v के form है, तो क् पहले वाले को छोड़ेंगे, दूसरे वाले को differentiate करेंगे, तो पहला वाला कौन है, x to the power m, तो x to the power m को हम छोड़ दियें, और y to the power n को differentiate करेंगे, तो कितना जाएगा, n into y to the power n minus 1, तो यह तो भी power का किये तो y का क्या होगा, y का होगा, dy y dx, फिर plus, फिर दूसरे वाले को छो differentiation, यह x to the power n के form में है, तो क्या होगा, power भार आएगा, m plus n into x minus y to the power m plus n minus 1, यह हो गया, यह तो भी power का हुआ है, अब अंदर वाले का differentiation, तो bracket में, x का हो जाएगा, 1, और y का हो जाएगा, dy y dx, तो यह इसका हो गया differentiation, अगर हम लोग बात कर लें कि, dy y dx किस किस term में है, तो हम लोग देखते हैं, कि dy y dx एक तो यहाँ पर इस term में है, और एक dy y dx यहाँ पर है, लेकिन यहाँ वाले में दिक्कत क्या है, कि यह जो term है, यह जो term है, यह दो term है, और यह दो term है, तो जो दूसरा वोला term आएगा, उसमें आजाएगा, minus dy y dx इंटू यह आजाएगा, और यहाँ पर dy y dx से साथ यह है, तो दोनो dy y dx को अगर हम साथ में कर दें, तो यहाँ पर हम direct साथ में common लेले के लिखे रहे, तो dy y dx अगर हम इस तरह से लेले, तो यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर बचेगा, x to the power m into n को आगे लिख देते हैं, अब y to the power n minus 1, यह हो गय अच्छा, इधर से कौन आएगा, इधर से आगा, इधर से आगा, माइनस में यह, इंटू में, डिवागर ds, तो डिवागर ds तो common ले लिए, तो यह जो माइनस में आणा इधर आगा, तो प्लस में हो जाएगा, तो जाएगा, प्लस में m plus n into x minus y, और इसके power में m plus n minus 1, य क्या जाएगा, माइनस में, m को आगे लिख लेते हैं, x to the power m minus 1 into y to the power n, यह बचेगा, अगर आप लोग को यह चीज़े समझ में नहीं आया, कि यह कैसे हो गया, तो आपको क्या करणा है, कि एक बार इसको इसको multiply कीजिए, फिर minus एक बार इसको multiply कीजिए, इसके साथ, फिर डिवर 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 करण को उठा के इधर ले आईएगा, और जैसे ही common लेंगे आप, तो यह ही आजाएगा, तो मैंने दो line बचा लिया, तो अब यहाँ पर क्या करते हैं, कि इसको हम solve कर सकते हैं कैसे, इस तरह से dy y dx, यहाँ पर जो लिखा हुआ है, n into x के power m, यह जो y क power n minus 1 है, इसको ऐसे लिख सकते हैं, y to the power n upon y, ऐसे लिख सकते हैं, चूकि बेस सेम है, तो power क्या होता, घड़ता है, तो घटेगा तो यह जाएगा, तो इधर हम क्या लिख सकते हैं, इधर ऐसे लिख सकते हैं, m plus n into x minus y, और यहाँ जो m plus n minus 1 है, इसको ऐसे लिख सकते हैं, m plus पारवर हा ना तो बेस सेम है तो पावर क्या होग, घटेगा तो घटेगा तो इतना ही आज आएगा, मतलब यह चीज़े यह चीज़े बिल्कुल सेम है, और यहां पर हम लोग क्या करेंगे, यहां पी हम सेम काम करें, m plus n into x minus y, और इसके पावर में m plus n और उसको नीचे ले आ हैं क्योंकि यहां पे हम देखते हैं कि जो मारा जो question था क्योंकि इसका answer बहुत ही simple लागा है इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं तो वैसे तो differentiation हो चुका है सिर्फ हम लोग उसको simple कर रहे हैं कि कितना simple ला सकते हैं तो यहां पे हम देखते हैं कि x-y के power m plus n है इसका जो value है वो हम इतना रख सकते हैं x-y के power m plus n का जो value है उसके जगा हम यह भी रख सकते हैं तो इसी को use करने के लिए हम यहां पे ऐसा किया हैं तो यहां पे हम लिख लेते हैं कि dy y dx dy y dx यहां पे क्या बचाएगा n into x के power m y के power n plus इसके जगा तो m plus n ही अभी रहेगा और यह जो चीजे हैं इसके जगह हम लोग क्या लिखेंगे इसके जगह हम लिख सकते हैं चुकि यही value है न इसके जगह हम यह लिख सकते हैं तो यही तो चीजे हैं इसके जगह हम क्या लिख देंगे x के power m और y to the power n और फिर नीचे क्या बचेगा नीचे यहाँ पर बच रहा है यह अलग अलग था यहाँ पर बीच में है प्लस इस तरह से और यह Y और यहाँ पर X-Y तो यह हो गया इसका simple form यहाँ पर कर लेते हैं तो M plus N और यहाँ भी इसके जगे क्या रखेंगे X to the power M, Y to the power N upon X-Y minus M into X के power M into Y के power N upon X तो यह हो गया इसका simple form अब हम थोड़ा सा और calculation करेंगे तो फिलहाल में उपर वाला part इसको मिटा देता हूँ तो अब हम लोग क्या करेंगे LCN वेगर लेंगे और इसको और छोटा करने की गोसिस करेंगे देखते हैं कितना छोटा होता है बिल्कुल simple answer आने का तो देखते हैं LCN वेगर लेकर कितना आता है तो अगर आपको LCN देना आता होगा तो आप खुद से भी ले सकते हैं LCN तो देखें यहाँ पे LCN कितना आएगा Y into X minus Y और यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं कि यह दो तर्म है यह दो तर्म उपर में यह common है यह वाला पार्ट, यह पार्ट और यह पार्ट common जाणा है तो क्यों ना हम common निकाल लें तो common जैसे ही निकाल लें तो क्या बचाएगा π्लस, M plus N, M plus N, यह वहला पाट common निकाल लेती है बचा, अपान में X minus Y, upon में X minus Y is equal to, यहां पर क्या common आँगा, X to the power, M, Y to the power N, यहां भी X to the power, M, Y to the power N, यह common ले लेते हैं, तो यहां पर क्या common आएगा, X to the power, M, Y to the power N, क्या बचाएगा, M plus N, अपान, X minus Y, और माइनस में यह यह बच जाएगा, अब अगले स्टेक में इसमें LCM ले लेते हैं, तो यहाँ जाएगा dy by dx, और यहाँ जाएगा x to the power m, अच्छा यह जो चीजे हैं, यह यह और यह इंटू में हैं, यह और यह इंटू में हैं, तो यहाँ पर लोग देखेंगे, कि यह और यह कर जाएगा, तो इसको तो फिलिख नहीं जरू था ही नहीं, तो हमारे पास अब क्या-क्या बच रहा है, हमारे पास बच रहा है, यहाँ पर LCM कितना, y into x minus y, और यह यहाँ बचाएगा, nx minus ny, और प्लस यह यहाँ बचाएगा, तो my plus ny, यह multiply हो चुका है, इधर कर लेत हैं, इधर हैल से हम कितना, x into x minus y, यह x यहाँ multiply होगा, mx plus nx minus, minus होने करन multiply भी होगा, और sign भी change होगा, तो कितना जाएगा, mx और plus my हो जाएगा, mx plus my, अब हम लोग देखते क्या है, कि यहाँ से minus का ny और plus का ny कटी है, यहाँ पर minus का mx और plus का mx कट चुका है, अब हमारे पास क्या बच रहा है, वो देखते हैं, तो जो मारे पास बच रहा है, उसको पहले हमें लिखेंगे, और फिर देखते हैं कि क्या आता है, dyy dx, काफि सिंपल होता जा रहा है, अभी एक दो step में और भी यह सिंपल हो जाएगा, तो हम लोग देखते क्या है, कि यहाँ पर अचेगा, नीचे में, और यह bracket approach is equal to यहाँ क्या बचेगा, nx plus my upon x, तो हम क्या देखते हैं, कि यह उपर बच भी पार्ट भी सेम है, तो यह भी कर जाएगा, तो यह y को इज़े cross multiply कर देंगे, तो देखे, dvdx कितना simple आ गया है, कि dvdx का value आ गया, y by x, तो यह हो गया answer, तो हम लोग क्या कियें, कि differentiation तो कड़ी चुके थे, बस इतना जाता जो क्या करना पड़ा, calculation करना पड़ा, तो इस type of question हम आप लोग बना लेंगे, इसको हम लोग log के थूरू भी बना सकते हैं, जो मुझे लगता है कि इस से थोड़ा आसान हो जाएगा वो, जब हम log वाला question क plus minus 1 थोगा, plus minus 1 है, plus minus 1, prove that कि divided dx is equal to cos square a plus y upon sin a, यहां पर बस यह बोला गया, कि cos a का जो value है, वो plus minus 1 नहीं है, बस इतनी सी बात है, और हमें यह चीजें दिया हुआ है, यह चीजें दिया हुआ है, और हमें यह प्रूफ करना है कि divided dx is equal to इतना आएगा, तो क्या करेंगे, जो हमारा given उसको ले के चलेंगे, और उसको differentiate करदेंगे, तो यतना आने का पुरा chance है, तो हमें कैसे पता चला कि जो है, उसको differentiate करेंगे, जो कि यहां पर divided x लिखा हुआ है, तो जो दिया हुआ हुआ उसको differentiate करएगा, तभी तो और divided x आएगा, तो चली स्टार्ट करते हैं हम ल प्रूफ को देखते हैं यह काम करना होता है यह अपना दिमाग लगाना होता है तो हमको क्या दिखिया कि cos square a plus y दिखिया तो square तो तब आता है जब raise u अधी के form में हो तो नीचे वाले का square करते हैं तो इसका मतलब यह हुआ कि cos square है तो ज़रूर इसको उठाके इसके नीचे डाल देते हैं उसके बाद differentiate करेंगे तो चलिए यह start करते हैं cos y और इसको उठाके इसके नीचे डाल देए कितना हो जाएगा cos a plus y हो गया और इसे equal to कितना रहेगा x रहेगा अब हम लोग क्या करते हैं दोनों तरब differentiate करते हैं with respect to x differentiation with respect to x तो यहां क्या हो जाएका नीचे वाले का square चुकि u i bhi लाएगा तो u i bhi में क्या करते हैं नीचे वाले का square कर देते हैं तो नीचे वाले का square फिर उपर में क्या करते हैं उपर में क्या करते हैं नीचे वाले को छोड़ देते हैं यानि कि cos A plus, Y is नीचे वाले को छोड़ दिएं उपर वाले को differentiate करके लिखेंगे, तो cos का differentiation minus sin y, ये तो cos का किये थे y का, y का dy y dx, फिर minus, फिर उपर वाले को छोड़ देंगे, उपर वाले का होना है, cos y, और नीचे वाले का differentiation, तो cos का minus sin a plus y, और फिर ये तो भी cos का किये थे, a plus y का, तो a का हो जाएगा 0, 0 plus y का हो जाएगा dy y दी एक्स तो यह 0 कोई मतलब है नहीं सिर्फ दीवार दीएक्स से समझो यहां पर तो यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो अगले step में अगर हम इसको solve करें तो क्या मिलेगा मैं कि उपर भी यह माइनस आजाएगा बहाण तो यह जाएगा क्या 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 माइनस माइनस डीवाईवाई डीएक्स हम कामा ले रहा है तो यह माइनस और बिएक्स कामाल आचूका तो यह अर यह मल्तिप्लाइम बढ़ रहेगा अब यहाँ क्या कि यह minus common ले लिए तो यह minus रहेगा तो हो जाएगा minus फिर हो जाएगा कितना cos y into sin a plus y और नीचे इसके क्या रहेगा इसके नीचे क्या था cos square cos square कितना था a plus y a plus y हम लोग एक तरफ वाला part छोड़ दिये हैं कि इसको तो differentiate कर दिये हैं और यह इस x का differentiation 1 होगा ना तो यहाँ पर लोग छोड़ दिये थे इसको हम कर लेते हैं दोनों तरफ differentiate करते हैं ना यह u y b का differentiation यह हो गया और फिर इधर x का डेफ्रेसिशन 1 तो यहाँ पे जो क्या था यहाँ पे equal to में क्या चल रहा है यहाँ यहाँ पे 1 यहाँ लिख लेते हैं इस equal to में क्या है 1 इस equal to में यहाँ 1 है तो अब हम लोग क्या करते हैं इसको cross multiply कर देते हैं तो cross multiply कर देंगे, तो क्या हो जागे, आपर minus में dyy, dx है गा, और यह sin a into cos b, यह cos a into sin b है यह, जहाँ से आप देखें, कि sin a into cos b minus cos a into sin b, यह हो गया a, यह हो गया b, तो किसका formula है, sin a minus b का, तो यह हो जाएगा, sin a minus b, a का मतलब y, minus b, b का मतलब a plus y, तो आगे minus होने करण sign change करके लिखेंगे, और नीचे क्या था, नीचे था cos square a plus y, चले अगले step में हम लो cross multiply करते हैं, तो कितना जाएगा, यह y, y कर जाएगा, और यह जो sin of minus a आड़ा है, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, तो वो minus बाहर देदेगा, तो यह क्या हो जाएगा, sin a is equal to a, cross multiply हो जाएगा, cos square a plus y, इसको उठाके divide कर देंगे, तो यह बात हो जाएगा 2, कि cos square a plus y, upon रहेगा, sin a, यह हो गया 2, तो अब हम लोग इस टाइप कोशन को देख लेते हैं, कि if y is equal to इस तरह से root में है, cos x plus फिर root, cos x plus फिर root, cos x plus और यह चलता जाएगा, infinite कर, तो prove that, कि 2y minus 1 into d or dx plus sin x is equal to 0, यह बात हमें प्रूफ कर दी है, तो हम लोग जब भी इस टाइप कोशन हो, तो हम लोग करते क्या हैं, उसके लिए मैं आपको तरीका बदाता हूं, कि जैसे मालोक यह हमाने पास given है, given हम लोग ले लेते हैं, यह given है, और यह प्रूफ करना है, तो जो given है, उसको उठा लेते है, y is equal to under root cos x, और fade under root cos x, और fade under root cos x, और यह बिलकुल चलता रहेगा कब तक, infinite तक चलता रहेगा, इसको रूखना नहीं है, तो हम लोग ऐसे case में क्या करते हैं, कि और भी यह root आता रहेगा, तो कितना लिखेंगे इस तरह से, तो ऐसा करते है कि अगर हम लोग ऐसा करें, कि first वाला पार्ट इसको उड़ा दे हम लोग, इस तरह से, जैसे देख लिए अभी इसका नाम y है, अभी इस photo का नाम y है, अगर हम लोग पहला वाला पार्ट इतना हटा दे, यह root रूपर वाला पार्ट हटा दे, तो जो चीजें दिखेगा, व वो भी क्या कहला आगा, वाई ही कहला आगा, बिल्कुल उसी जैसे तो होगा, जैसे पहले था, वैसे आज भी रहेगा, जैसे हम इसको मिटा दे इस तरह से, इसको अगर मिटा दे, तो कोई फर्क तो पढ़ नहीं रहा है, क्या फर्क पढ़ रहा है, जो था वही है, तो बो पड़ेगा, समुझगे पाने घटेगे या बढ़ेगा, कोई फट नहीं पड़ेगा, उतना ही ड़ाएगा, तो वही चीज़े हैं, यह बिलकुल infinite था कि इसमें थोड़ा सा चीज़े इस तरह से पार्ट कटकर निकाल दें, तो यह चीज़े क्या कहलाएगा, यह चीज़े बि रूट, कॉस एक्स प्लस य, सही है, कॉस एक्स और यह हो गया, तो अब दोनों तरफे स्क्वाइडिंग कर देते हैं, ताकि यह प्रूफ करना असान हो जाए, तो स्क्वाइडिंग बोथ साइड, अगर हम दोनों तरफे स्क्वाइड कर देते हैं, तो क्या बन जाएगा, यह हो जाएगा y square और यह हो जाएगा cos x plus y. टूफ को देखते वे लगड़ा कि cos x का difference sin x आ जाएगा और यहाँ पे 2y minus 1s, अच्छा है, इसका मतलब y वाले को एक साथ कर देना चाहिए. तो y square minus y is equal to cos x. अब इसको differentiate कर देते हैं with respect to x. तो बोलो y square का differentiation कितना जाएगा? 2y into dyy dx minus y का differentiation dyy dx is equal to cos x का differentiation minus sin x. तो यहाँ से dyy dx अगर हम लोग कामन ले ले, तो bracket में क्या हो जाएगा? 2y minus 1 और यहाँ जाएगा minus में sin x. अगर हम इसको आगे लिखे ले 2y minus 1 into dyy dx और यह minus में इधर आएगा, तो plus में हो जाएगा, तो sin x is equal to 0, यह होता है, root. तो यह काफी simple question था, तो जब भी infinite term वाला question रहे, तो उसमें से यही करना है, आपको यह पहचानना है कि कहां से repeat होड़ा है, तो हमने यह पहचाना कि पहला लपाठा का ढग दे, तो यहां से यह चीज़े repeat होड़ा है, तो जो repeat होड़ा है, उसी का नाम यह y हो जागा, जो भी यहां पर नाम रहेगा, वो नाम यहां पर ढग देगे, जहां से repeat होड़ा होगा. तो हमारे पास अगला question है, कि if under root 1 minus x square plus under root 1 minus y square is equal to a into x minus y, तो हमें proof करना है यह चीज़े, तो इसको proof करने के लिए क्या करेंगे, इसको हम differentiate करेंगे, और इतना आएगा, तो differentiate करने से पहले, इस वाले question में क्या करते हैं, थोड़ा अलग तरीका हमनों लगाते हैं, क्या, कि जो proof करना है, वो ज़्यादा आसान हो सकता है, कब, जब यह simple हो जाए, तो, चुकि इसको differentiate करना तो आसान है, थोड़ा सा arrangement करना है, मुश्किल है, तो थोड़ा हमें इसको different तरीके से बना सकते हैं, आप एक normal तरीके से differentiate करके बना के देखिएगा, बनेगा, लेकिन हम दूसरे तरीके से बना के देखते हैं, जैसे मालों जो हमारा given उसको उठा लेते हैं, जो हमारा given उला portion उसको उठा लेते हैं, given, given क्या है, under root 1 minus x squared, plus under root 1 minus y squared, is equal to a into x minus y, तो हमको root के अंदर 1 minus x squared दिखा, root के अंदर 1 minus y squared दिखा, तो हम क्या सोचें, कास इस x के जगह, sine होता है, तो 1 minus sine squared, cos squared हो जाता है, और root से भढ़ा जाता, तो चुकि यहाँ पर x से ये y है, अलग-अलग naming है, तो अलग-अलग हमें चीज़े मानना पड़ेगा, तो हम जो मान लेते हैं, x को मान लेते हैं, sine a मान लेते हैं, और y को मान लेते हैं, sine b, तो यहाँ से a का वैलू अगर हमें निकालना पड़े, तो कितना आजाएगा, sine inverse x आजाएगा, और यहाँ से b निकालना पड़े तो, sine inverse y आजाएगा, तो ज़र्गे हम इसको यहाँ पर डग देते हैं, तो डगते हैं इक साथ क्या बन जाएगा, under root 1 minus sine square a, sine square a, now, और plus under root 1 minus sine square b, is equal to a into x के जगा क्या रखे थे, sine a minus sine b, तो यह क्या बन गया, यह बन गया, cos a, और यह बन गया, cos b, is equal to a into, sine a minus sine b, तो अब हम यहाँ पर फार्मला लगाते है, cos c plus cos d का, तो cos c plus cos d का फार्मला क्या होता है, 2 cos c plus d by 2, तो c plus d by 2, into cos c minus d, यानि a minus b by 2, is equal to a, अब यहाँ पर sin c minus sin d का फार्मला क्या होता है, 2 cos c plus d by 2, यानि a plus b by 2, into sin c minus d by 2, तो यह हो गया फार्मला, अब हम लोग क्या देखते है, यह 2 से 2 कैंसल, और यह cos वाले से cos वाला टर्म कैंसल हो गया, तो अब हम इसको डिवाइट करने, इसको उठाके इधर डिवाइट करने, तो क्या बन जाएगा यह, इसको जैसे ही उठाके इधर डिवाइट करेंगे, तो cos by sin बन जाएगा, और angle same है, तो क्या बन जाएगा, cot, तो यह बन जाएगा, cot a minus b by 2, is equal to a, अब इस cot को उठाके इधर कर दिए, तो जैसे ही cot को उठाके इधर ले जाएगे, तो उठाके क्या दिखेगा, इधर दिखेगा, a minus b upon 2 is equal to, is equal to में क्या आएगा, cot inverse चला जाएगा, cot inverse a हो जाएगा, अब इस 2 को भी इधर multiply कर जाएगा, a minus b is equal to हो जाएगा, cot inverse a, अब इस a का value क्या था, a का value क्या था, a का sin inverse x, तो यहाँ लग देंगे, sin inverse x minus b का, sin inverse y is equal to, cot inverse a, अब इसको हम differentiate कर देते हैं, with respect to x, तो यह हो जाएगा, sin inverse x का, under root 1 minus x square, sin inverse y का, 1 upon, यह 1 upon है, 1 upon under root 1 minus y square, अफिर y का हो जाएगा, dy y, dx is equal to, cot inverse a, यह 100% constant, इसका रिफरेंसेशन 0, तो यहाँ से जब हम लोग, dy y, dx निकालेंगे, तो क्या जाएगा, under root 1 minus y square, upon under root 1 minus x square, और यह होता है, root, यह हमें प्रूफ करड़ा था,